तो ये देखो प्यारे बच्चों, एक अच्छा सा सवाल है। इसमें ये कहा जा रहा है कि अपने पास एक प्लेनो, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो और समझने की कोशिश करो। अपने पास एक प्लेनो, ठीक है, प्लेनो कन्वेक्स लेंस है, fit exactly into a plano concave, मतलब एक प्लेनो कन्वेक्स है और प्लेनो कॉनकेव है और उनको एक दूसरे के अंदर फिट कर दिया गया है। Their plane surface are parallel to each other, जो भी उनके प्लेन सरफेस हैं वो पैरेलल हैं एक दूसरे के। The lens are made of different materials of refractive index mu one and mu two, मतलब प्लेनो कन्वेक्स लेंस का म्यू वन है, दूसरे का म्यू टू है, और रेडियस ऑफ कर्वेचर हर एक का आर है। तो कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ हमें निकालना है। देखो कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ जो है कितनी बार, मतलब इस सवाल पे, इस फार्मूले पे कितना क्वेश्चन आया रे ऑप्टिक्स पे, तो आई होप कि मैंने बहुत सारे एक्सप्लेन किए हैं पेशेंस के साथ। तो कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ का सिंपल सा फार्मूला है कि वन अपन कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ है, दो लेंस हैं तो one upon F one plus one upon F two, मतलब दो को जोड़ेंगे तो एक तीसरा मिलेगा ही। तो ये अपना फार्मूला लगा देना है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट ये वाला है, ठीक है। सबसे पहले एक काम करते हैं, एफ वन एफ टू निकालेंगे, लेंस को डायग्राम बनाते हैं। एक अपना प्लेनो, ये है प्लेनो कन्वेक्स है, दिस इज प्लेनो कन्वेक्स। इसके अंदर इस तरह से फिट किया किया जा रहा है कि यहाँ से तुम देखोगे एक प्लेनो कॉनकेव ये फिट है एक प्लेनो कॉनकेव के अंदर और उनका पैरेलल सरफेस, तो, तो ये वाली जो लेंस देख रहे हो, ये ग्रीन वाली, ये है प्लेनो, ये है plano concave lens. Plano concave lens कैसा होता है? प्लेनो कॉनकेव लेंस ऐसे होता है, ठीक है ना, एक पार्ट स्ट्रेट और एक पार्ट कर्व। और ये वाली जो लेंस है वो है अपना प्लेनो, यहाँ से प्लेनो कन्वेक्स, ठीक ना। और ये वाली जो लेंस होती है वो ऐसे वाली होती है, ठीक ना, और एक दूसरे को अंदर शिफ्ट हो गया। तो जब इन दोनों को मैं जोड़ूंगा तो मुझे एक तीसरा लेंस मिलेगा जिसका फोकल लेंथ एफ है और उसी की कैलकुलेशन करनी है। तो यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स काउंट कर लो, तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन ले लो और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू ले लो और रेडियस ऑफ कर्वेचर आर ले लो। तो इसका फोकल लेंथ एफ वन है और इसका फोकल लेंथ एफ टू है, और लाइट रे आप इधर से डाल रहे हो, तो लाइट रे अगर इधर से डाल रहे हो तो ये अपना आर वन बनेगा जो कि इन्फिनिटी होगा, और ये जो है वो आर टू बनेगा जो कि निगेटिव आर होगा, ठीक ना। तो one upon focal length F one की जो वैल्यू आ जाएगी वो म्यू वन माइनस वन और one upon R one, one upon R one मतलब इन्फिनिटी और minus minus plus one upon R, तो ये आ जाएगा mu one minus one upon that is R. This is the first one upon F one की वैल्यू आ गई। अब वन अपॉन एफ टू की वैल्यू निकालने के लिए दोबारा देखो जो रे है वो कहाँ से पड़ रहा है, तो अगर तुम देखोगे यहाँ से रे जो है, आ, हाँ हम लोग रे यहाँ पे इधर से ही डाल रहे हैं, इसमें रे अपने इधर से ही डाल रहे हैं, तो ये जो, ये जो सरफेस बनेगा वो जो आर वन बनेगा वो निगेटिव आर होगा और जो आर टू बनेगा वो इन्फिनिटी को जाएगा। तो वन अपान यहाँ से फोकल लेंथ एफ टू की वैल्यू आ जाएगी म्यू टू माइनस वन और यहाँ से one upon R one, one upon R one की वैल्यू जो है वन अपान आर वन की वैल्यू आर माइनस आर और माइनस वन अपान इन्फिनिटी। तो यहाँ से म्यू टू माइनस वन और यहाँ से तुम देखोगे और आर और ये negative sign that is one upon F two की वैल्यू, तो वन अपान एफ टू की जो वैल्यू आ जाएगी minus mu two minus one upon R, this is the one upon F two. अब इन दोनों को फर्स्ट इक्वेशन में रख दो और वही अपना solution देगा। तो one upon focal length F की जो value one upon F one mu minus mu one, mu one minus one और वन अपान आर और यहाँ से minus mu two minus one, one upon R, ठीक ना। समझ में आ गया ये कुछ। तो इनको जब तुम जोड़ोगे तो यहाँ से mu one minus one minus mu two plus one divided by यहाँ से आर, तो ये ख़त्म हो गया यहाँ से, तो यहाँ से कट गया mu one minus mu two upon R is the final focal length. तो वन अपान एफ की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी आर और mu one minus mu two, ठीक ना। तो this is the final solution of this problem. तो यहाँ से आर और mu one minus mu two that is A option अपना सही हो जाता है।